आप देख रहे हैं समाचार एजनसी एफ इंडिया में साइन नियूज इस तर पर पहुंचा है कहा तक काम हो पाया है हम आपको आज दिखाने जा रहे है मट मंदिर हमारे पीछे दिख रहा होगा और यह मट मंदिर का मैदान इस तरफ अगर हम आपको लेकर चलते हैं तो यह railway station के platform दिखाई दे रहा होंगे railway station का जो भवन बना हुआ है वो पीछे आपको railway station का भवन दिखाई दे रहा होगा railway station के भवन का काम बहुत धिनीकती से चल रहा है और लगवग एक जिड़ साल से यह काम चल रहा है जब समाचारे एजिंस्याफ इंडिया के खबरें railway board और railway तक पहुंचती हैं उसके बाद वहां से दिये गए निलदेशों के बाद काम में तेजी आती है यहां हमने आपको बताया था कि सिर्फ बेस का काम हुआ था प्रथमतल का काम नहीं हो पाया था चुकि इस तरह अगर हम आपको दिखाए तो यह प्रथमतल के बाद ही platform पर ज यहां पर सीलियां बनाई जा रही है देखे ठीक पीछे आप देखे यहां सीलियां चलने के लिए बन रही है इस तरफ रैंप बन रहा है रैंप के जरिये उपर जाया जा सकता है एक दो तीन स्पॉन है रैंप के इस तरफ भी अगर हम आपको दिखाए तो यहां भी तीन स् इसमें उपर जाएगा प्रतम तल में अभी अब इस्टिती पहुँची है लेंटन हाइट तक इस्टेशन बिल्डिंग कैसी बनेगी यहां कोई लक्षा नहीं इस्टेशन बिल्डिंग कौन बना रहा है इस बारे में कोई जानकारी नहीं specification क्या होंगे इस बारे में कोई जानकारी नहीं क्या कोई भी एक board आपको नहीं दिखेगा जबकि कितने का भवन है कितने लागत है कब तक इसे पूरा करना है निर्मार एजनसी कौन से है ठेकेदार कौन है इन सारी चीजों का उलेख करते हुए यहां ट्राइंग भी लगनी चाहिए, डिजाइन लगनी चाहिए अंदाज से लोग बता रहे हैं कि नीचे पारकिंग भी हो सकती है पर क्या रहेगा? कहना बड़ा मुश्किल है प्रतम तल पर क्या होगा कहना बहुत मुश्किल है प्रश्ण आज वही खड़ा हुआ है जो कुछ भी हो रहा है वो सिवनी के लोगों के लिए हो रहा है आपके हमारे लिए हो रहा है और आपको और हमको ना बताया जाता है ना आपसे हमसे पूछा जाता है आखेर ऐसा क्यों हमारे उपर चीज़ें थोपी जाती है स्टेशन भवन बन रहा है बहुत अच्छी बात है पर कम से कम पता तो होना चाहिए कि स्टेशन भवन किस तरह का बन रहा है स्टेशन भवन में ऊपर क्या होगा स्टेशन भवन में नीचे क्या होगा यहां पर कितनी लागत से स्टेशन भवन को बनाया जा रहा है बुकिंग विंडोस कहां पर होंगी टिकेट कहां से मिलेगी पार्किंग कहां होगी पानी की विवस्था कहां से होगी कम से कम एक बोर्ड लगा कर बताना जवाब देही है देखा जाए तो रेलवे के जो निर्मान कर रहा है चाहे वो सिविल वर्ग करा रहे हैं उनकी एलेक्टिक का काम करा रहे हैं उनकी या टी-ार-डी जिस किसी की भी जवाब देही है यहाँ पर एक संकेतक सूचना पटल लगना चाहिए था जो यहाँ पर नहीं दिखाई दे रहा है और इस पूरे काम को जो भी अधिक्षन कर रहा है उसको यह ताकीद करना कि यह काम तेजगती से कराया जाए यह जवाब देही हमारे आपके सीमनी के हर नागरिक के द्वारा जिसे भी चुना गया है यह उसकी जवाब देही है कि इस बारे में वे अधिकारियों को बुलाकर इस्तिती पूछे और उसके बाद जन्ता को बताएं विनम्बना ही कही जाएगी यह चो कि केंदर का मामला है राज का नहीं राज का मामला होता तो निश्चित तोर पर विधायक चार विधायकों से पूछा जाता है जिस भी विधानसभा चेत्र का विधायकों ता उससे पूछा जाता केंदर का मामला है और केंदर में सिवनी का प्रतिने दित सांसद करते हैं दो सांसद हैं लखना दोन और केवलारी विधान सभा छेत्र मंडला संसदी छेत्र में आता है जहां पर फगन सिंग को लस्ते संसद है बरगाट और सिवनी ये बालागाट संसदी छेत्र का हिस्सा है जहां पर संसद डॉक्टर डाल सिंग बिसेन है तो चुकि ये बालागाट संसदी छेत्र का हिस्सा है, सांथर डॉक्टर ढाल सिंबिसेन आपकी जवाब देही है, आप अधिकारियों को बुलाएं, पतरकार वारता करें, और कम से कम अधिकारियों से ये तो पूछ कर जंता को बताएं कि रेल्वे स्टेशन भावन तयार हो रहा है, तो किस तरह का तयार होगा, क्या क्यार होने के बाद बताया जाएगा कि यहां यह होगा यहां यह होगा पहले जैनकारी दीजानी चाहिए कहां से यहां पर नीचे उतरेंगे लोग उस तरफ नीचे कहां से उतरेंगे पार्किंग यहां पर कहां होगी बुकिंग विंडोस कहां होगी अगर सामान की लगेज ब निवालों को पर इस बारे में अब तक केंदर में भारती जनता पार्टी की सरकार है भारती जनता पार्टी के प्रवक्ता जिला इस तरी प्रवक्ताओं के द्वारा अभी तक इस बारे में कुछ भी नहीं कहा गया है इसके अलावा सांसद डॉक्टर ढाल सिंग बिसेन जो सम इस स्टेशन को हम आपको बता दें मुख्य प्रशासनिक अधिकारी बिलासपूर से आई थे आरेन सुनकर उन से समाचार एजिंसी अफ इंडिया की दौरा चर्चा की गई थी उन्होंने ये बताया था और जो रेलवे स्टेशन आप देख रहे हैं उस रेलवे स्टेशन को य और उनके द्वारा स्विकर्ट किया गया है इसलिए इसका श्रे सिर्फ और सिर्फ आर एन सुनकर मुख्य प्रशासनिक अधिकारी जो हुआ करते थे विलासपर में उन्हें जाता है ना वे आते ना देखते और ना ही रेलवे स्टेशन में इतना बड़ा बवन हमको मिलता ह रेल गालियां चलेंगी कब से चलेंगी सांसर जी जनता पूछ रही है जनता को जवाब देना आपके करतब आपकी नियतिक जवाब देही है क्योंकि जनता ने बहुत विश्वास के साथ आपको चुना है आप उन्हें बताएं कि छे मेने आठ मेने पहले यहां से दो जोड़ी रेल गाली चिनवाड़ा से ने पूर चलने की बात आई थी वो अब तक क्यों नहीं चल पाई एलेक्टिफिकेशन का काम इतना बिलंद से क्यों चल रहा है और रेलवे स्टेशन बिल्डिंग का काम इ लगाता रंग कहते आई हैं 2020 नहीं 2021 2021 नहीं 2022 2022 नहीं 2023 2023 नहीं 2020 कभी ना कभी तो यह स्टेशन बिल्डिंग पूरी होगी और यहां पर काम आरम होगा तब श्रे किसी को क्यों जब सब रोटीन में ही होना है तो हमें जन प्रतिनी क्यों हमने चुना है हमने अपना पांच साल क पांच साल का भविश अगर किसी के हाथ में दिया तो इसलिए दिया है कि उन्हें पहतर चीजें मिल पाएं चिनवाला के सांसद है नकुलनात पहली बार चुने गए हैं मंडला के सांसद हैं फगण सिंको लस्ते वे एक बार से ज़्यादा सांसद रह चुके हैं पर आप ड सरकार कॉंगरिस के या भाजपा की केंदर में किसकी सरकार है अगर भाजपा की सरकार है तो आपका संसदी छेत्र क्यों पे चड़ रहा है क्यों यहां पर विलंब से काम हो रहा है इस बारे में आपको जवाब देना चाहिए जवाब आपको नेतिकता हमारे पूछने पर द सेन चुकि उनकी आवाज दिल्ली तक जिला कॉंग्रेस नगर कॉंग्रेस की पहुचने से रही उनकी आवाज सिर्फ डॉक्टर ढाल सिंग दिसेन तक पहुच सकती वहाँ छोड़के रेल मंत्री है प्रधान मंत्री को भला बुरा कहने से आखिर होगा क्या जिसे जगाना है जगाने की वज़ाए दूसरी जगए इस तरीके से अगर हम चर्चाओं में बने रहने के लिए प्रधान मंत्री मुख्य मंत्री इनको अगर हम भला बुरा कहेंगे तो आँ जनता भी समझती है कि आखिर क्या वज़य है क्या मजबूरियां है आपकी ये भी जनता को बताए जिए सीवनी के विधायक सीवनी के सांसर जबारती जनता पार्टिके हैं उनकी गलत नीतियों को उचागर करने से आखिर कतरायक हो जाता है रेलवेस्टेशन का भवन अभी प्रथम तल्पे पहुंचा है ये रेलवीस्टेशन का भवन एक ही मंजल बनेगा दो मंजल चार मंजल बनेगा इस बारे में बताएगा कौन जब शुरुआत में नीचे इतना काम हुआ था तब ये प्रतीत हो रहा था कि नीचे ही बुकिंग विंडो बन जाएंगे और इसके उपर कुछ नहीं बनना है तो आकर ध्रम में आकर क्यों सीर्णी की लोगों को बताया नहीं जा रहा है और ये सब कुछ बताने की जवाब दे ही बाला घाट संसदी चेतर का हिस्सा है बाला घाट के सांसट आप्टर डाल सिंग दिसेन ये सब कुछ बताने की जवाब दे ही आपकी है कि इसके उपर और मंजल बनेंगी नहीं बनेंगी कि इसके उपर और यहां पर इस और दो चार छे आट मैने में अगर ये काम पूरा हो जाता तो समझ में आती साल दर साल चला ही जा रहा है कब तक चलेगा ये काम कब तक यहां पर लोग धूल फाकेंगे ये बात भी एक बहुत माइने रखने वाली बात है इसलिए नेतिकता अपनाईए सांसच जी भारती जनता पार्टी के जलाध्यक्ष जी कॉंग्रेस के जलाध्यक्ष जी विधायक जी और सीवनी की समस्याओं को सामने लाने में मदद करिए सीवनी की समस्याओं को दूर करने का प्रयास करिए रेलवे स्टेशन भवन लोगों ने कहा हमने आपको एक एपिसोड में ये भी दिखाया और ये रेलवेर स्टेशन भावन कब तक पूरा होगा कितने मंजिल बनेगा ये कहना बड़ा मुश्कल है यहाँ पर एक बेसूचना पटल नहीं लगा होगा समाचाब एजनस eof इंडिया की साई न्यूज में लिम्टी की लाल 10 के 462 अपीसोड में फिलाल इतना हीएगर आप समाचाब एजनस इफ इंडिया की साइझ डिया की वेबसाइट या साई न्यूज के न्यूज चेनल पर जाकारे से देख सकते हैं अगर आपको ये सारे वीडियोज पसंद आ रहे हो तो आप इने लाइक, सब्सक्राइब, शियर जरूर कीजिए समाचार एजंसी एफ इंडिया के सायोगी अकलेश दुबे के साथ निम्टी कि लाल टैन का 466 बाइपिसोड लेकर बहुत जल्दा आजर होंगे वे फिल आल इजाज़त लेना चाहेंगे, शैहिंद करका दो आप लेकर चाहेंगे झाल